जहां आतंकी मॉड्यूल की जांच में ED की टीम जुट चुकी है। लेक व्यू हॉस्पिटल के संचालक को समन जारी किया गया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। Bablu Khan lake view hospital के संचालक हैं। बबलू खान को 26 अगस्त को ED दफ्तर पहुंचना होगा। लेक व्यू हॉस्पिटल से डॉक्टर इश्तियाक को गिरफ्तार किया गया है और डॉक्टर इश्तियाक पर अलकायदा से जुड़े होने का आरोप लगा है, जिसके बाद डॉक्टर इश्तियाक की गिरफ्तारी की गई है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं झारखंड से, जहां आतंकी मॉड्यूल की जांच में ED की टीम जुट चुकी है। लेक व्यू हॉस्पिटल के संचालक को समन जारी किया गया है और 26 अगस्त को पूछताछ के लिए बबलू खान, जो कि लेक व्यू हॉस्पिटल के संचालक हैं, उन्हें ED दफ्तर पहुंचना होगा।
झारखंड में आतंकवादी कनेक्शन डॉक्टर इश्तियाक अहमद का अब कनेक्शन जिस तरह से एडीएस एटीएस ने शिकंजा कसा है, उसके बाद अब ED भी शिकंजा कसने की तैयारी में है। डॉक्टर इश्तियाक अहमद जो मेडिका में डॉक्टर में पदस्थापित था, उसका संचालन बरियातू में क्यू हॉस्पिटल का भी संचालन करता था। उस मामले में उसका आरोपी बबलू खान को ED ने सम्मन कर इसी ED कार्यालय से सम्मन भेजा है और उस सम्मन में 26 अगस्त को सम्मन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया है, क्योंकि एक तरफ जहां एटीएस का शिकंजा आतंकवादी इश्तियाक अहमद के, के खिलाफ है, वहीं उसके सहयोगी बबलू खान को ED ने सम्मन भेजकर 26 अगस्त को पूछताछ के लिए ED कार्यालय बुलाया है और साथ में कहा है कि हॉस्पिटल का संचालक कैसे होता था उसका लेखा जोखा साथ में लेकर आप ED कार्यालय में 11 बजे उपस्थित हों। इसके लिए एक सम्मन भेजकर बबलू खान को बुलाया गया है, क्योंकि डॉक्टर इश्तियाक अहमद के संबंध बबलू खान से है और उस मामले में अब ED की एंट्री हो गई है। अब तो देखना होगा कि बबलू खान से जो पूछताछ के लिए ED ने समय निर्धारित किया है 26 अगस्त को दिन के 11 बजे, तो ED के समक्ष बबलू खान अपने पूरा लेखा जोखा हॉस्पिटल का कैसे आय व्यय का संचालक करता था उसका पूरा लेखा जोखा लेकर ED कार्यालय पूछताछ के लिए ED अधिकारी सम्मन भेजकर बुलाया है। अपने सहयोगी सुनील स्वांसी के साथ संतोष कुमार, kashish news, ranchi.
और इस खबर पर ज्यादा जानकारी लिए सहयोगी संतोष हमारे साथ जुड़ गए हैं। संतोष, झारखंड में आतंकी मॉड्यूल की जांच में ED की टीम जुट चुकी है और लेक व्यू हॉस्पिटल के संचालक को 26 अगस्त को पूछताछ के लिए समन जारी कर बुलाया गया है। क्या पूरी जानकारी, चूँकि डॉक्टर इश्तियाक की गिरफ्तारी भी इस मामले में हुई है, तो अभी क्या एक्शन लिया जा रहा है ED की तरफ से?
देखिए, लगातार जैसे झारखंड कहा जाए तो आतंकवादियों का गढ़ रहा है। दस बरस पूर्व भी इसी रांची स्थित हिनू में एक आतंकवादी गिरफ्तार हुआ था, जो सीरियल ब्लास्ट पटना के गांधी मैदान में हुआ था। तो फिर से एक डॉक्टर, मेडिका के डॉक्टर इश्तियाक अहमद को एटीएस ने गिरफ्तार किया है। एनआईए और एटीएस दोनों के टीम ने दिल्ली के स्पेशल टीम की सूचना के बाद यह कार्रवाई की गई। लगभग पंद्रह ठिकानों पर झारखंड में छापामारी की गई और उसके बाद जो स्थिति रहा कि लगातार जो छापामारी के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया, कई हथियार बरामद किए, कई गोला बारूद बरामद किया गया। उस मामले में एक हॉस्पिटल संचालक बबलू खान को ED ने, अब ED की एंट्री हो गई है, उसमें बबलू खान को पूछताछ के लिए ED ने सम्मन कर पूछताछ के लिए
जी।
जो जो स्थिति है कि लगातार और जो संबंध करने के बाद ED के अधिकारी बुलाया गया है और ED ने छब्बीस अगस्त को ग्यारह।
बिल्कुल, तो झारखंड में आतंकी मॉड्यूल को लेकर ED की टीम जांच में जुट गई है और लेक व्यू हॉस्पिटल के संचालक को समन जारी कर पूछताछ के लिए ED दफ्तर बुलाया गया है। और ज्यादा जानकारी लिए सहयोगी संतोष इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। संतोष, कई ऐसे सबूत मिले हैं जिसके बाद ED के अधिकारी एक्शन में आए हैं। वहीं अगर डॉक्टर इश्तियाक की बात करें तो अलकायदा से कनेक्शन होने की बात कही जा रही है, इसे लेकर क्या कुछ जानकारी मिली है ED को?
देखिए, जो इश्तियाक अहमद जो है उसका जो ट्रेनिंग हुआ, अलकायदा से जुड़ा हुआ ट्रेनिंग, वो राजस्थान में ट्रेनिंग लिया है। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे एटीएस और एटीएस के द्वारा और दिल्ली स्पेशल सेल के द्वारा उसकी गिरफ्तारी छापामारी करके किया गया। तो उस फंडिंग से कैसे हॉस्पिटल संचालक, एक मामूली नेम प्लेट बनाने वाला इश्तियाक अहमद कैसे इतना करोड़पति निकला है, उसके जांच अब ED के द्वारा किया जाएगा। उसके सहयोगी बबलू खान को बुलाया गया है। कल ED सम्मन किया है और उसमें 26 अगस्त को बुलाया गया है। तो अब देखना होगा कि इसमें एक तरफ अलकायदा के जुड़े हुए तथ्यों को एटीएस और एनआईए जांच कर रहा है और दूसरी तरफ एटीएस ED का एंट्री हुआ है। तो इस एंट्री के बाद उस मामले में ED ने कहा है कि आप हॉस्पिटल में आय व्यय का लेखा जोखा लेकर आप ED कार्यालय 26 अगस्त को 11 बजे पहुंचे। तो आप समझ।
जी चलिए, बिल्कुल संतोष, देखना होगा कि आगे आगे ED की तरफ से क्या कुछ कदम इस मामले पर उठाया जाता है। बहुत शुक्रिया संतोष आपका तमाम जानकारी के लिए।